क्या भगवान का अस्तित्व वास्तव में होता है या ये सब केवल कोरी कल्पना है? क्या सच में ऐसी कोई शक्ति है जो इस संसार को चला रही है या विज्ञान के अनुसार यह सब केवल हमारे मन का वहम है? आज की यह वीडियो इन्हीं रहस्यों पर आधारित है जिसमें हम कुछ ऐसे पक्के सबूतों को देखेंगे जिनके बारे में जानकर कोई भी भगवान के अस्तित्व को नकार नहीं सकता। कमेंट में बताएं कि आप किस भगवान को अपना आराध्य मानते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें। देवों के देव कहे जाने वाले महादेव भगवान शिव के होने का सबसे बड़ा सबूत है शिव महापुराण। महर्षि वेद व्यास द्वारा लिखे गए इस ग्रंथ में पृथ्वी पर भगवान शिव से संबंधित हर एक स्थान का नाम मौजूद है, जहां पर भगवान शिव के होने के बहुत सारे सबूत मिलते हैं। इन सबका वर्णन शिव महापुराण में विस्तार से बताया गया है। केदारनाथ मंदिर। 16 जून 2013 को हुई केदारनाथ त्रासदी का वह भयानक दिन भला कौन भूल सकता है जब उत्तराखंड में बादल फटा था। उस समय वहां मंदाकिनी नदी अपने पूरे उफान पर चल रही थी, जो रास्ते में आने वाले सभी गांव से लेकर पहाड़ों को बहाकर अपने साथ ले जा रही थी। मंदाकिनी नदी का वेग केदारनाथ मंदिर को भी अपने साथ बहाकर ले जाना चाहता था, लेकिन तभी एक चमत्कार हुआ। केदारनाथ मंदिर के समक्ष एक विशालकाय शिला प्रकट हुई, जिसने नदी के पानी को दो हिस्सों में बांट दिया और केदारनाथ मंदिर इस जल प्रलय में भी सुरक्षित खड़ा रहा। यह चमत्कारिक घटना भगवान शिव के होने का साक्षात प्रमाण है। इसके अलावा अमरनाथ, जो भगवान शिव के प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है और जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में स्थित है। यहाँ एक प्राचीन गुफा के अंदर सर्दियों के मौसम में एक प्राकृतिक शिवलिंग बनता है, जिसके दर्शन करने लाखों भक्त हर साल amarnath yatra करते हैं। सबसे पहले गुफा के अंदर बर्फ की एक छोटी आकृति बनती है। चंद्रमा के बढ़ते आकार के साथ साथ यह शिवलिंग भी लगातार पंद्रह दिनों तक बढ़ता रहता है। पूर्णिमा के दिन यह शिवलिंग अपना पूरा आकार ले लेता है। यह शिवलिंग 18 फीट तो कभी 22 फीट तक भी लंबा हो सकता है। पंद्रह दिनों के बाद जब चंद्रमा का आकार घटना शुरू होता है तो यह शिवलिंग भी घटना शुरू हो जाता है और अमावस्या के दिन जब चांद नहीं दिखता तो यह शिवलिंग भी पूरी तरह विलुप्त हो जाता है। चंद्रमा का संबंध भगवान शिव से माना जाता है। ऐसा क्या है कि चंद्रमा का असर केवल इस प्राचीन गुफा में बनने वाले शिवलिंग पर पड़ता है? यहाँ अन्य गुफाएं भी हैं जहाँ बूंद बूंद करके पानी गिरता है, लेकिन वे सभी शिवलिंग का रूप क्यों नहीं ले पाते? यह घटना निश्चित ही भगवान शिव की लीला है और अमरनाथ शिवलिंग का बनना भगवान शिव का पृथ्वी पर होने का साक्षात प्रमाण है। भगवान शिव के अस्तित्व से जुड़ा सबसे बड़ा सबूत है कैलाश पर्वत, जो शिव जी का निवास स्थान माना जाता है। कहते हैं कि शिवजी यहाँ अपने भौतिक रूप में अपने परिवार सहित रहते हैं।
यह बात पूरी तरह सच है कि कोई ईश्वरीय शक्ति इस स्थान पर मौजूद है, क्योंकि कई बार कोशिश करने के बाद भी कैलाश पर्वत की चोटी पर चढ़ने में आज तक कोई सफल नहीं हुआ है। यही नहीं, कहा जाता है कि जो भी इस स्थान पर जाता है उसे दिशा भ्रम हो जाता है और वह रास्ता भटक जाता है। कैलाश पर चढ़ने का प्रयास करने वाले कई लोगों ने बताया है कि वहां जाने पर ऐसा लगता है जैसे कोई अदृश्य शक्ति आपको आगे बढ़ने से रोक रही हो। दुनिया भर में पाए जाने वाले हजारों पर्वतों में से केवल कैलाश पर्वत पर ही चढ़ना क्यों असंभव है? यह बात अपने आप में भगवान शिव की उपस्थिति का सबूत दे रही है। भारत में अक्सर ही कुछ लोग भगवान श्री राम के अस्तित्व को लेकर सवाल उठाते रहते हैं, पर भगवान श्री राम के पृथ्वी पर जन्म लेने के और रामायण जैसे महाकाव्य के सभी घटनाक्रमों की सत्यता के कई प्रमाण आज भी मौजूद हैं। श्रीलंका में स्थित रावण का महल भगवान राम के होने का एक बड़ा प्रमाण देता है। यह वही सोने की लंका है जिसे हनुमान जी ने आग से जला दिया था, जिस कारण यह पूरा महल काला पड़ गया था। लंकापति रावण का यह महल आज भी मौजूद है। रावण के महल से जुड़े हुए कई अवशेष आपको श्रीलंका में देखने को मिल जाते हैं, जो यह प्रमाणित करते हैं कि अगर रावण का महल मौजूद है तो भगवान श्री राम ने वास्तव में पृथ्वी पर जन्म लिया था। इस महल की छत पर एक समतल मैदान भी है। कहा जाता है कि यही वह जगह थी जहां रावण अपना पुष्पक विमान उतारता था। भगवान श्री राम जी के होने का एक बड़ा साक्ष्य महर्षि वाल्मीकि जी के द्वारा लिखी गई रामायण है, जिसमें प्रभु श्री राम के जीवन की संपूर्ण जानकारी है। इसके अलावा गोस्वामी तुलसीदास द्वारा लिखित रामचरितमानस में भी भगवान श्री राम के वास्तविक रूप में धरती पर होने के सबूतों को आप पढ़ सकते हैं। पृथ्वी पर स्वयं भगवान के द्वारा बनाई गई संरचना है राम सेतु। भारत के रामेश्वरम तट को श्रीलंका के मन्नार तट से जोड़ने वाला राम सेतु भगवान श्री राम और वानर सेना के द्वारा बनाया गया था, जिसको पार करके श्री राम माता सीता को लेने लंका आए थे। आर्कियोलॉजिकल सर्वे के अनुसार भारत से श्रीलंका के बीच 48 किलोमीटर लंबा एक पुल आज भी पानी के नीचे मौजूद है। रिकॉर्ड्स के अनुसार 15वीं शताब्दी तक इस पुल को पैदल चलकर पार किया जा सकता था, पर समय के साथ इस सेतु के कई हिस्से खंडित हो चुके हैं। जब नासा की सैटेलाइट के द्वारा यहाँ की तस्वीरें ली गईं तो राम सेतु उस सैटेलाइट की फोटोज में भी देखने को मिला था। अब तो नासा ने भी यह मान लिया है कि इस क्षेत्र में एक सेतु था जो इस दुनिया का सबसे पुराना सेतु है। समुद्र विज्ञान के रिसर्च से पता लगाया गया है कि राम सेतु लगभग सात हजार साल पुराना है। लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते होंगे कि तमिलनाडु के भारतीदासन यूनिवर्सिटी के 2003 के सर्वे के अनुसार राम सेतु करीब 17 लाख साल पुराना है।
भगवान राम के होने का एक और बड़ा साक्ष्य अशोक वाटिका है, जहां पर रावण ने सीता माता का अपहरण करके उन्हें रखा था। कई सारे अशोक के पेड़ होने के कारण इस स्थान का नाम अशोक वाटिका पड़ा था। ऐसा कहा जाता है कि जब रावण ने माता सीता का अपहरण किया था, तब उनको एलिया पर्वत नामक स्थान पर एक गुफा में रखा था। आज इस स्थान को सीता एलिया भी कहा जाता है। यहाँ आज भी बड़ी संख्या में अशोक के पेड़ मौजूद हैं। आज इस जगह का नाम है हेग्गाला बोटानिकल गार्डन। अजीब बात यह है कि रामायण में अशोक वाटिका का जैसा वर्णन किया गया है, ये बोटानिकल गार्डन बिल्कुल वैसा ही है। अब आप इसके बारे में क्या कहेंगे? हुआ न ये भगवान के अस्तित्व का एक और बड़ा प्रमाण। भगवान राम की ही तरह पृथ्वी पर भगवान कृष्ण का अस्तित्व भी कोई किंवदंती नहीं, बल्कि वास्तविकता है। इसका सबसे बड़ा सबूत है द्वारिका नगरी। महाभारत काल में द्वारिका नगरी का वर्णन किया गया है। इस नगरी को स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने बसाया था और वह यहाँ के राजा थे। इसी कारण से कृष्ण को द्वारिकाधीश भी कहा जाता है। कहते हैं कि श्री कृष्ण ने पृथ्वी छोड़ने से पहले द्वारिका नगरी को समुद्र में डुबो दिया था। आज इसके सबूत गुजरात के समुद्र तल के किनारे मिलते हैं। पुरातत्व विभाग को समुद्र के नीचे एक सुंदर पुराना शहर मिला है। पुरातत्व सर्वेक्षण की छानबीन करने के बाद सबूतों के आधार पर यह पाया गया है कि यह श्री कृष्ण की द्वारका नगरी ही है। यह सबूत श्री कृष्ण के अस्तित्व को और भी मजबूत कर देते हैं। कलयुग का धाम कहे जाने वाले जगन्नाथपुरी मंदिर में साक्षात भगवान जगन्नाथ के होने के कई प्रमाण आज भी मौजूद हैं। जगन्नाथपुरी मंदिर के शिखर के ऊपर ना तो कभी कोई पक्षी बैठता है और न ही कोई पक्षी उसके ऊपर से उड़ता है। इसकी क्या वजह है, ये आज तक कोई नहीं जान पाया है। भारत सरकार ने भी इस मंदिर को नो फ्लाइंग जोन की श्रेणी में रखा है, यानी इस मंदिर के ऊपर से कोई हवाई जहाज नहीं उड़ सकता। इसके अलावा इस मंदिर के ऊपर लगा ध्वज हमेशा हवा की उल्टी दिशा की ओर लहराता है, जो विज्ञान के नियम के विरुद्ध है। यह चमत्कार भगवान जगन्नाथ जी के होने का साक्षात प्रमाण देते हैं। इस मंदिर से जुड़े और भी कई रहस्य हैं जिन पर मैंने एक विस्तृत वीडियो बनाई है, जिसका लिंक आपको ऊपर दिए आई बटन में मिल जाएगा। इस वीडियो को देखकर आपका भगवान पर विश्वास और भी पक्का हो जाएगा। हनुमान जी एकमात्र ऐसे भगवान हैं जो कलयुग में पृथ्वी पर सशरीर मौजूद हैं। इसका कारण है माता सीता के द्वारा हनुमान जी को दिया गया अमरता का वरदान। रामचरितमानस की चौपाई का एक अंश है, अजर अमर गुणनिधि सुत होहु, करहु बहुत रघुनायक छोहु, जिसमें माता सीता हनुमान जी को अमरता का वरदान देती है। इसलिए आज भी इस धरती पर हनुमान जी रहते हैं। कई महापुरुषों ने तो इनके दर्शन भी किए हैं, जिनमें स्वामी रामानंद जी और गोस्वामी तुलसीदास जी शामिल हैं।
लोगों की ऐसी धारणा भी है कि अगर कोई सच्चे दिल से हनुमान जी की प्रार्थना करता है और उन्हें पुकारता है तो हनुमान जी उसे संकट से अवश्य उबारते हैं और उन्हें दर्शन भी देते हैं। आंध्र प्रदेश का लेपाक्षी मंदिर भी हनुमान जी के होने का एक बड़ा सबूत देता है। यहाँ हनुमान जी के पैरों की छाप आज भी मौजूद है। कहा जाता है कि सीता हरण के दौरान जब रावण ने जटायु का एक पंख काट दिया था और वे दर्द से तड़प रहे थे, तब प्रभु श्री राम के साथ हनुमान जी इस जगह पर आए थे और जटायु से मिले थे। तभी यहाँ पर हनुमान जी के पैरों के निशान पड़े जो आज भी देखने को मिलते हैं। ऐसे ही एक पैर का निशान श्रीलंका में भी है। जब हनुमान जी सीता माता की खोज करने के लिए समुद्र को लांघ कर लंका पहुंचे थे, तो जहां पर हनुमान जी ने अपना पहला कदम रखा था, वहां पर इनके पद चिन्ह देखने को मिल जाते हैं। केवल भारत में ही नहीं, मलेशिया में स्थित पेनांग मंदिर में भी हनुमान जी के पैरों की छाप देखने को मिलती है। इतने सारे प्रमाण पृथ्वी पर हनुमान जी के अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए काफ़ी हैं। माता vaishno devi के होने के सबूत। जम्मू कश्मीर में स्थित माँ vaishno devi का मंदिर माँ शक्ति के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। इस मंदिर में माँ शक्ति तीन पिंडियों के रूप में विराजमान है। कहा जाता है कि जिस स्थान पर माता सती का मस्तक गिरा था, वहीं पर आज vaishno devi मंदिर स्थित है। हिंदू तीर्थ स्थलों में यह स्थान बड़ा पवित्र माना जाता है, जहां पर लोग दर्शन करके मन चाह फल पाते हैं। पृथ्वी पर आज भी माता सती के इक्यावन शक्तिपीठ हैं। जब माता सती के पिता प्रजापति दक्ष ने भगवान शिव का अपमान किया था, तो माता सती ने स्वयं को अग्नि में भस्म कर दिया था, जिसके बाद भगवान शिव माता सती के जले हुए शरीर को लेकर विलाप करते हुए पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहे थे। इसी दौरान अदृश्य रूप में भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से माता के शरीर के इक्यावन टुकड़े कर दिए थे, जो कि शक्तिपीठ के रूप में पूरी पृथ्वी पर बिखर गए। इसके प्रमाण आज भी धरती पर शक्तिपीठ मंदिरों में देखने को मिलते हैं। भारत में आज भी कई ऐसे स्थान पाए जाते हैं जिनमें भगवान के अस्तित्व से जुड़े कई रहस्य छिपे हैं। मन में आस्था हो तो कलयुग के इस दौर में भी भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। आपकी आस्था किस भगवान में है? कमेंट में अवश्य लिखें। नए व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करें और पाएं सभी नई वीडियोस के अपडेट्स सबसे पहले। जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार, जय महाकाल।